कक्षा नौ, प्रश्नावली दो पॉइंट दो, बहुपद। क्वेश्चन नंबर एक, निम्नलिखित पर बहुपद के मान ज्ञात कीजिए। हमें ये बहुपद दे रखा है पाँच एक्स माइनस चार एक्स की स्क्वायर प्लस तीन। इस पर हमें मान ज्ञात करना है एक्स बराबर जीरो, एक्स बराबर एक और एक्स बराबर दो। इन पर हमें मान ज्ञात करना है इस बहुपद का। तो सबसे पहले हम मान ज्ञात करेंगे x बराबर जीरो पर। कैसे ज्ञात करेंगे? जो हमें बहुपद दे रखा उस बहुपद को लिखेंगे। जैसे ये बहुपद है तो हमने लिखा पी एक्स बराबर पाँच एक्स माइनस चार एक्स की स्क्वायर प्लस तीन लिखा। तो सबसे पहले हमें ज्ञात करना है x बराबर जीरो पर, तो हमने लिखा x बराबर जीरो रखने पर इस बहुपद में जहाँ जहाँ x दे रखा है उसकी जगह हम शून्य लिखेंगे, जहाँ जहाँ x दे रखा है उसकी जगह जीरो लिखेंगे। तो पी जीरो बराबर पाँच इंटू एक्स का मान जीरो है तो जीरो लिख दिया, फिर माइनस का चिन्ह है चार गुणा एक्स की स्क्वायर है तो एक्स की जगह जीरो की हो जाएगी स्क्वायर प्लस तीन, ठीक है। तो पाँच को जीरो से गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा, किसी भी संख्या को जीरो से गुणा करेंगे तो जीरो हो जाता है, ठीक है। माइनस चार जीरो की स्क्वायर करेंगे तो जीरो ही आता है, क्योंकि स्क्वायर का मतलब उसी संख्या को उसी से गुणा करना, तो जीरो को जीरो से गुणा करेंगे जीरो ही आएगा, प्लस का तीन, फिर माइनस जीरो माइनस चार गुणा जीरो, अब चार को जीरो से गुणा करेंगे तो जीरो प्लस का तीन, अब इन तीनों को जोड़ेंगे तो जीरो से जीरो, जीरो प्लस तीन तो तीन आ गया, तो पी जीरो का मान कितना आ गया तीन। अब इसी प्रकार x बराबर माइनस एक, वही बहुपद है, उसमें x बराबर क्या लिखेंगे, माइनस का एक लिखेंगे, ठीक है। तो माइनस एक रखने पर तो पी एक्स बराबर पाँच एक्स माइनस चार एक्स की स्क्वायर प्लस तीन, ठीक है। तो x का मान रखेंगे माइनस एक, तो पाँच एक्स, पाँच का पाँच, एक्स की जगह रखा मैंने माइनस एक, फिर माइनस का चिन्ह है चार, एक्स की स्क्वायर करनी है मतलब माइनस एक रखा है तो एक माइनस एक की स्क्वायर प्लस का तीन, फिर पाँच को देखो माइनस एक से गुणा करेंगे, यहाँ ब्रैकेट का मतलब है बाहर गुणा है, तो पाँच को माइनस एक से गुणा करेंगे तो माइनस का पाँच हो जाएगा, फिर माइनस का चार गुणा माइनस एक की स्क्वायर, माइनस एक की स्क्वायर का क्या मतलब होता है कि कितना होता है, माइनस एक की स्क्वायर का मतलब है कि देखो ये माइनस एक दे रखा है, माइनस एक की स्क्वायर का मतलब है कि माइनस एक को दो बार गुणा करना, माइनस एक गुणा माइनस एक। अब देखो माइनस को माइनस से गुणा किया क्या हो जाता है प्लस, एक को एक से गुणा किया एक तो मतलब प्लस का एक आ गया, इसलिए यहाँ माइनस चार गुणा प्लस का एक आ गया, प्लस तीन, माइनस का पाँच माइनस का एक को माइनस चार से गुणा करेंगे तो माइनस का चार, फिर प्लस का तीन। अब माइनस पाँच और माइनस चार दोनों माइनस के तो जुड़ेंगे तो माइनस का नौ हो जाएगा, तो माइनस का नौ प्लस का तीन। अब माइनस का नौ बड़ा है तो प्लस की तीन छोटी है तो बड़ी संख्या में से घटेगी, नौ बड़ा है तो नौ में से तीन गया कितना बचा छः। चिन्ह है किसका, माइनस का, क्योंकि बड़ी संख्या किसकी है, माइनस की है। अब तीसरे में इसने कहा था x बराबर क्या रखना है, हमें दो रखना है, तो हमारे पास में जो बहुपद दे रखा है उसमें x बराबर दो रखेंगे, तो बहुपद में x बराबर दो रखने पर तो हमने लिखा पी एक्स बराबर पाँच एक्स माइनस चार एक्स की स्क्वायर प्लस तीन, ठीक है। तो x की जगह रखा दो, तो दो बराबर पाँच, एक्स की जगह रखा दो माइनस चार एक्स की स्क्वायर है मतलब दो की स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि x की जगह दो रखना है, प्लस का तीन। तो देखो पाँच गुणा दो, क्योंकि यहाँ पे गुणा का चिन्ह है, ब्रैकेट हटेगा तो गुणा, माइनस का चिन्ह है, चार का चार गुणा दो की स्क्वायर का मतलब है दो को दो से ही गुणा करना, स्क्वायर का मतलब उसी संख्या को उसी से गुणा करना, तो दो की स्क्वायर का मतलब दो इंटू दो करना, दो इंटू दो कितने हैं चार, तो यहाँ चार आ गया, प्लस का तीन, पाँच को दो से गुणा किया दस, माइनस चार को चार से गुणा किया सोलह, प्लस का तीन। अब देखो दस प्लस के हैं और तीन भी प्लस का है तो दोनों जुड़ जाएंगे, तो ये हो जाएंगे प्लस के तेरह माइनस के सोलह। अब बड़ी संख्या किसकी है, माइनस की है, माइनस के सोलह बड़ा है और प्लस के तेरह छोटा है, तो सोलह में से तेरह घटाएंगे तीन बचेंगे, वो भी माइनस के, क्योंकि बड़ी संख्या किसकी है, माइनस की है, तो माइनस का चिन्ह आ जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर दो की बात करते हैं। दो में दे रखा है निम्नलिखित बहुपदों में प्रत्येक बहुपद के लिए पी जीरो, पी वन और पी टू ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो हमें पी जीरो, पी एक और पी दो का मान ज्ञात करना है, जो हमें बहुपद दे रखे हैं उनमें मान रखना है। जिस प्रकार उसमें हमने एक एक्स का मान रखा दिया था और एक्स का मान रखा था उसी प्रकार। जैसे पहला क्वेश्चन दे रखा है पी वाई बराबर y square minus y plus एक। इस क्वेश्चन में क्या करना है हमें, p का मान जो p y का मान है y की जगह एक बार जीरो रखेंगे, फिर यहाँ पर इसने कहा है एक रखना है तो एक रखेंगे, फिर इसने कहा है दो है तो दो रखेंगे और हल करेंगे। तो सबसे पहले रखेंगे y बराबर जीरो रखने पर, क्योंकि जीरो दिया है तो p zero बराबर y की जगह हमने रखा जीरो, तो जीरो की स्क्वायर, फिर माइनस का चिन्ह है y की जगह जीरो तो जीरो प्लस एक, तो जीरो की स्क्वायर करेंगे तो जीरो आ जाएगा, फिर माइनस का चिन्ह है जीरो प्लस एक। अब सभी को जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, एक आएगा, क्योंकि जीरो में से जीरो घटाया ज़ीरो, फिर क्या बचेगा? एक तो एक आ गया, ठीक है। अब क्या रखेंगे? दोबारा हम रखेंगे एक रखेंगे तो हमने बहुपद लिखा पी वाई बराबर y square minus y plus एक तो पी की जगह वाई की जगह क्या रखेंगे? एक तो एक की स्क्वायर मतलब वाई की जगह एक है तो एक की स्क्वायर फिर माइनस वाई का मान एक प्लस एक। एक की स्क्वायर करेंगे तो एक ही आता है क्योंकि एक को एक से गुणा करेंगे तो एक ही आएगा तो एक की स्क्वायर एक हो जाएगी। फिर माइनस एक प्लस एक। देखो, एक में से एक घटाया तो क्या बचा? ज़ीरो प्लस का चिन्ह है, फिर आ गया एक, ठीक है? तो ज़ीरो में अगर एक जोड़ेंगे तो क्या आएगा? एक ही आएगा। तो पी वन का मान हमारे पास में कितना आ गया? एक। अब देखो पी दो का मान रखने पर, ठीक है? तो पी वाई बराबर वाई की स्क्वायर माइनस वाई प्लस एक, ये तो हमें बहुपद दे रखा है। अब इसमें वाई की जगह दो रखेंगे तो पी दो बराबर वाई की जगह दो तो दो की स्क्वायर माइनस दो प्लस एक। दो की स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा? चार, क्योंकि दो को दो से गुणा करेंगे तो चार ही आता है। माइनस दो प्लस एक। अब ये एक प्लस का है, ये चार भी प्लस का है, दोनों जुड़ जाएँगे तो कितने हो जाएँगे? प्लस के पाँच तो पाँच माइनस के दो। तो देखो पाँच में से दो गया, हमारे पास में बचा तीन। अब इसी प्रकार दूसरे क्वेश्चन में बहुपद दे रखा है, क्या दे रखा है? टी दे रखा है। तो हमारे पास में दे रखा है पी टी बराबर दो प्लस टी प्लस दो टी की स्क्वेयर माइनस तीन टी की क्यूब, ये दे रखा है हमें। अब इसमें हमें क्या करेंगे, टी बराबर सबसे पहले ज़ीरो रखेंगे, तो टी बराबर ज़ीरो रखेंगे तो पी टी बराबर दो प्लस टी प्लस दो टी की स्क्वेयर माइनस टी की क्यूब। दो का दो प्लस का चिन्ह है, टी का मान हमने ज़ीरो रखा तो ज़ीरो प्लस दो, टी का मान यहाँ ज़ीरो है तो ज़ीरो, इसकी स्क्वायर है तो इसकी भी स्क्वायर हो जाएगी माइनस टी की जगह ज़ीरो, इसकी क्यूब है तो ज़ीरो की भी क्यूब हो जाएगी। अब दो का दो, टी का मान ज़ीरो तो ज़ीरो आ गया। अब देखो दो का दो गुणा टी की ज़ीरो की स्क्वायर करेंगे तो ज़ीरो ही आता है, माइनस ज़ीरो की क्यूब करेंगे तो ज़ीरो ही आता है, तो दो प्लस ज़ीरो प्लस दो को अब ज़ीरो से गुणा करेंगे तो सारी संख्या क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी, फिर माइनस ज़ीरो। अब दो पूरी संख्या में जोड़ेंगे या घटाएँगे तो भी दो ही आएगा, क्योंकि इधर तो सारी संख्या क्या है, ज़ीरो है, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो दो आ गया। तो पी टी का मान हमारे पास में क्या आ गया, दो, पी ज़ीरो का मान। अब क्या करेंगे हम, टी बराबर क्वेश्चन में क्या रखेंगे, पहले हमने शून्य रख लिया तो एक रखेंगे, तो हमारे पास में बहुपद है पी टी बराबर दो प्लस टी प्लस दो टी की स्क्वायर माइनस दो टी की क्यूब, ये दे रखा है। तो टी की जगह रखा एक, एक बराबर दो प्लस टी का मान एक प्लस दो टी की जगह एक तो एक की स्क्वायर माइनस एक की क्यूब। तो दो का दो प्लस एक दो गुणा एक की स्क्वायर करेंगे तो एक ही आएगा, क्योंकि एक को एक से गुणा करेंगे तो एक ही आता है। माइनस एक की क्यूब करेंगे तो एक, तो दो प्लस एक, दो को एक से गुणा करेंगे तो दो, माइनस का एक, अब इनको जोड़ेंगे दो एक तीन और दो पाँच, पाँच माइनस का एक बराबर कितना बचा चार, क्योंकि पाँच में से एक गया तो चार बचेगा। अब क्या करेंगे, टी दो का मान रखने पर तो हमारे पास में बहुपद है पी टी बराबर दो प्लस टी प्लस दो टी की स्क्वायर माइनस टी की क्यूब, तो दो का दो प्लस टी की जगह दो प्लस दो टी की जगह हमने रखा दो, दो की स्क्वायर माइनस टी की जगह हमने दो रखा तो दो की क्यूब हो जाएगी, ठीक है, तो दो की क्यूब हो जाएगी। तो देखो दो का यह आएगा दो प्लस दो, दो प्लस दो कितने हो गए चार, ठीक है, प्लस यहाँ पे एक स्टेप मैंने लिखा नहीं, दो प्लस दो कितने हो गए चार, प्लस दो का दो गुणा, अब देखो दो की स्क्वायर, दो की स्क्वायर कितनी होती है चार, ठीक है, माइनस दो की क्यूब कितनी होती है आठ। अब दो की क्यूब आठ या स्क्वायर वाला आपको समझ में नहीं आता तो आपको बताता हूँ, यहाँ हमने लिखा है दो की क्यूब, दो की क्यूब का मतलब ये होता है दो को तीन बार लिखना है, एक बार, दो बार, तीन बार। अब गुणा करो, दो को दो से गुणा किया चार, चार को दो से गुणा किया आठ, तो दो की क्यूब कितनी आ गई हमारे पास में आठ आ गई। तो हमने दो की क्यूब यहाँ पे कितनी लिख दी, आठ लिख दी। तो चार का चार, अब दो को चार से गुणा करेंगे कितना आएगा आठ, चार दूनी आठ, फिर माइनस आठ, तो चार का चार, आठ में से आठ गया जीरो, तो अब चार में जीरो जोड़ेंगे तो क्या आता है चार आता है। अब तीसरा क्वेश्चन दे रखा है हमारे पास में पी एक्स बराबर एक्स की क्यूब दे रखा है, तो अब इसमें हम रखेंगे एक्स बराबर हमने रखा जीरो रखने पर, तो पी एक्स बराबर एक्स की क्यूब, पी जीरो बराबर यहाँ पे रखा जीरो, तो जीरो की क्यूब कितनी होती है जीरो, जीरो की क्या कोई भी स्क्वायर हो क्यूब हो तो जीरो ही होता है। अब हमने रखा x बराबर एक रखने पर, तो बहुपद है हमारे पास में पी एक्स बराबर एक्स की क्यूब, तो x का मान एक रखा तो एक की क्यूब करेंगे तो एक ही आता है। अब यहाँ पर x बराबर दो रखने पर पी एक्स बराबर एक्स की क्यूब, पी दो, दो रखना है तो दो की है, यहाँ पर क्या करें क्यूब, अभी मैंने बताया था दो की क्यूब कितनी होती है आठ, जो इस क्वेश्चन में यहाँ पर मैंने समझाया था दो की क्यूब आठ, तो यहाँ पर दो की क्यूब कितनी होती है आठ, तो आठ आंसर आ जाएगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की।
क्वेश्चन नंबर चार में दे रखे हैं पी एक्स बराबर एक्स माइनस एक एक्स प्लस एक, ठीक है। अब इसमें सबसे पहले x बराबर जीरो रखने पर जीरो रखेंगे तो पी एक्स बराबर एक्स माइनस एक एक्स प्लस एक, तो पी जीरो बराबर जीरो माइनस एक और x का मान यहाँ जीरो है तो जीरो प्लस एक। अब देखो जीरो में से माइनस एक घटाए तो माइनस एक ही बचता है, गुणा जीरो में अगर एक जोड़ेंगे तो एक ही आएगा, ठीक है। तो माइनस एक और प्लस एक दोनों को गुणा करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का चिन्ह आता है, ठीक है। तो माइनस एक आ गया। अब लिखेंगे x बराबर एक रखने पर तो पी एक्स बराबर एक्स माइनस एक एक्स प्लस एक, तो x का मान हमारे पास में एक है तो x का मान हमने रखा एक माइनस एक और एक प्लस एक, क्योंकि x का मान यहाँ एक आ गया, यहाँ पर एक आ गया, तो एक में से एक गया जीरो, एक प्लस एक दो। अब जीरो को किसी भी संख्या से गुणा करेंगे तो वो जीरो ही आता है। अब x बराबर दो रखने पर तो पी एक्स बराबर एक्स माइनस एक एक्स प्लस एक, तो देखो यहाँ पर क्या x का मान दो रखना है अब की बार, तो यहाँ रखा मैंने दो माइनस एक दो प्लस एक, ठीक है। दो में से एक गया एक बचेगा, ठीक है। दो प्लस एक कितना हो गया तीन। अब एक को तीन से गुणा करेंगे, एक को तीन से गुणा करेंगे तीन, तो पी टू का मान कितना हो जाएगा तीन। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें।